नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar और मैं हूं पंकज भट्ट। बेगूसराय जो काफ़ी चर्चित जिला रहा है बिहार का और एकमात्र औद्योगिक नगरी, जहां अब चुनावी सुगबुगाहट दिखाई देने लगी है। आप सभी को मैं बता दूं कि जहां के सांसद गिरिराज सिंह हैं, काफ़ी हॉट सीट के नाम से जाना जाने लगा था। यहाँ का सांसद का जो चुनाव हुआ था वो इस बार विधानसभा की क्या स्थिति होगी, बेगूसराय में विकास की क्या रफ्तार है, सुशासन की कैसी सरकार है और क्या स्थिति है शिक्षा व्यवस्था का, तमाम तरह के मुद्दों पे हम इस समय बात करने आए हैं कुंदन कुमार सिंह से। कुंदन जी से हमारी ये मुलाकात हो रही है और इन इन्हीं तमाम मुद्दों पे हम बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि आज बेगूसराय में सरेआम बंदूकें क्यों लहराई जाती हैं।
नहीं देखिए, मैं नहीं कह सकता कि बंदूकें क्यों, क्राइम हर जगह होता है, पूरे विश्व में होता है, पूरे हिंदुस्तान में। पर मैं डंके की चोट पे कहना चाहता हूँ कि बिहार एक ऐसा प्रदेश है कि जहाँ जो क्राइम करते हैं, चाहे कोई हो, क्रिमिनल हो, मंत्री हो, संतरी हो, उनको आदरणीय नीतीश जी के नेतृत्व वाली सरकार में, आदरणीय सुशील मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार में उनको जेल जाना पड़ता है, उनके ऊपर एफआईआर होता है, उनके ऊपर चार्जशीट होता है, केस होता है और उसको जेल के पीछे भेजा जाता है।
लेकिन सर फिर तो जंगल राज में भी तो यही बात थी, तो आप लोगों ने जंगल राज की आवाज़ उठा करके आज सत्ता हासिल कर ली और जब आप में ये कहानी आ रही है तो फिर आप उसको कह रहे हैं कि हमारे यहाँ सभी मंत्री तक को भी एफआईआर का सामना करना पड़ता
नहीं, जंगल राज में और इसमें अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है। जंगल राज में राजनीतिक संरक्षण मिलता था क्रिमिनल को। यहाँ पर एक अगर कोई इंडस्ट्री था पूरे बिहार में तो वो किडनैपिंग इंडस्ट्री था, छोटे छोटे बच्चों को किडनैप किया जाता था, कोई डेवलपमेंट नहीं, रोड के नाम पर गड्ढे मिलते थे, गाड़ी से उतर के देखना पड़ता था कहाँ से जाते हैं। तो आप इसकी तुलना जंगल राज से कर ही नहीं सकते।
नहीं, क्यों नहीं कर सकते सर? महिलाओं को नंगा घुमा दिया गया बिहार में, मुजफ्फरपुर में एक ही परिवार की तीन तीन महिलाओं को निकाल करके सरेआम उनके बाल काटे गए, पिटाई की गई, अंत में मलमूत्र तक पिला दिया गया, और आप कह रहे हैं कि जंगल राज और सुशासन में बहुत अंतर है।
नहीं देखिए, मुझे जानकारी नहीं है जिस घटना के बारे में आप कह रहे हैं, लेकिन अगर ऐसी घटना घटी है तो बहुत गलत हुआ है और वहाँ के प्रशासन को इस पर ध्यान देना चाहिए। मेरा ये कहना है कि किसी घर में बैठा हुआ एक दो अपराधी कुछ प्लान कर ले और बाहर निकल के वारदात कर दे तो उसमें सरकार का काम होता है उसको, उस अपराधी को पकड़ना, चाहे वो कोई भी हो, किसी परिवार का हो, कहीं का रहने वाला हो, उसको पकड़ना, उसको सज़ा दिलाना, उसको जेल भेजना, एफआईआर, ये काम सरकार करती है। अगर ये सरकार काम नहीं कर रही है तो आप मुझे बताएं, मैं उसका जवाब देता हूँ।
ठीक बात है सर। एक चीज़ और थोड़ा सा जानकारी चाहिए थे हमारे दर्शकों को, आप ये बताएँ, आप अपनी आवाम को बताएँ कि बेगूसराय एक ऐसा विधानसभा जहाँ हमेशा बाहर से ही भारतीय जनता पार्टी, जिसे, जिसको आपका भी समर्थन है, आप उनसे हैं भी, आप संघ से जुड़े हुए हैं तो आप भाजपा से भी जुड़े हुए ही हैं, तो आप बता सकते हैं कि यहाँ पे बाहर से उम्मीदवार क्यों थोपा जाता है?
नहीं देखिए, मैं ऐसा नहीं कहूँगा बाहर से उम्मीदवार थोपा जाता है, चुनाव में विनेबिलिटी देखी जाती है।
मतलब बेगूसराय के किसी कार्यकर्ता में दम नहीं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। बेगूसराय कार्यकर्ता में दम है, यहाँ बहुत सारे ऐसे कार्यकर्ता है जो बेगूसराय विधानसभा जीत सकते हैं, लेकिन निश्चित रूप से पार्टी एक डिसीजन लेती है, केंद्रीय नेतृत्व इसमें इन्वॉल्व होता है, तो समय के हिसाब से होता है कि यहाँ पे, और ऐसा नहीं कि बाहर के लोग ही यहाँ आके जीतते हैं, हमारे अपने कुछ कार्यकर्ता भी लड़ते हैं, उनको भी एक बार श्री बाबू भी यहाँ से विधायक रहे, लेकिन विनेबिलिटी देखी जाती है पार्टी।
हम्म, हम्म। नहीं, आ, आपको नहीं लगता कि श्री बाबू का समय और अभी 2020 का?
नहीं, हम अपने श्री कृष्ण जी जिलाध्यक्ष आठ महीने के लिए विधायक हुए थे, उनकी बात कर रहा था, तो वो एक उनको एक बार मिला है यहाँ से टिकट, लेकिन ऐसा नहीं कि सारे बाहर के लोग, बाहर के पार्टी के लोग आके यहाँ चुनाव लड़ते हैं भाजपा से, नहीं है, हमारे पार्टी के लोग भी
इस बार क्या लगता है, इस बार भी बाहर के ही होंगे क्या?
नहीं देखिए, अभी कुछ कह नहीं सकते, पार्टी क्या तय करती है, किसके नाम पर तय करती है, किसको लड़ाना है, लेकिन निश्चित रूप से सब लोग मैदान में हैं। पार्टी जिसको सबसे सुयोग्य उम्मीदवार समझेगी वो चुनाव लड़ेगा।
अगर आप बेगूसराय विधानसभा के प्रत्याशी होते हैं तो आप किसके उम्मीदवार होंगे?
भारतीय जनता पार्टी के हम उम्मीदवार हैं पार्टी के तौर पर, और बेगूसराय जनता के उम्मीदवार हम होंगे।
ये एक चीज़ और नहीं समझ में आती है सर कि कहा जाता है कि यह देश लोकतांत्रिक तरीके से चलाया जाने वाला देश है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक पद्धति पे चलने वाला देश है। आप भी, आपने भी कहा कि अगर मुझे लड़ाया जाता है तो निश्चित तौर पे हम भाजपा के उम्मीदवार होंगे, लोजपा के अगर साथी होंगे तो लोजपा से बताएंगे, सीपीआई के होंगे तो सीपीआई के उम्मीदवार हो जाते हैं। आखिर जनता का उम्मीदवार आज तक क्यों नहीं हो पाता सर?
नहीं, मैंने जवाब दिया आपको कि पार्टी के तौर पर सिंबल जो मिलेगा मुझे भारतीय जनता पार्टी का मिलेगा, नहीं तो मैं बेगूसराय की जनता का।
मतलब उस कुर्सी का हकदार सिर्फ पार्टी के लोग हो सकते हैं।
नहीं, ये देखिए, ये चुनाव का जो है एक सरकार ने और एक नियम है और एक इलेक्शन कमीशन का दिया हुआ है।
हम्म, हम्म।
चुनाव तो कोई भी यहाँ इंडिपेंडेंट लोग भी लड़ते हैं, लेकिन चुनाव चूंकि मैं एक विचारधारा से जुड़ा हुआ हूँ, मेरा विचारधारा भारतीय जनता पार्टी से, संघ से जुड़ा हुआ है, तो निश्चित रूप से जो एक सिस्टम बना हुआ है चुनाव का, उसमें पार्टी सिंबल देती है, उसके ऊपर लड़ते हैं, उसके कार्यकर्ता के रूप में लड़ते हैं, उस विचारधारा को लेके लड़ते हैं। तो मैं निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा को लेके बेगूसराय की जनता के बीच में जाऊंगा, निश्चित रूप से।
मतलब सबका साथ सबका विकास।
ये बताइए सर कि जो बेगूसराय, जबकि पूरे बिहार में एकमात्र इंडस्ट्रियल डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है, औद्योगिक नगरी के नाम से मशहूर है, चिकित्सा जगत में भी इसने अपना अच्छा स्थान बनाया है, लेकिन अब तो बेगूसराय में चिकित्सा के लिए बाहर से भी लोग आते हैं, अन्य डिस्ट्रिक्ट से भी लोग आते हैं, ना तो एक रैन बसेरा बनाया जाता है, ना ही यहाँ के लोगों के लिए एक पार्क का निर्माण हो पाया है। क्या विकास दिख रहा है आपको? सड़कें देख लीजिए, स्थितियाँ देख लीजिए, सिचुएशन देख लीजिए, क्या लग रहा है आपको कि बेगूसराय विधानसभा में विकास हुआ है?
नहीं, बेगूसराय विधानसभा में पिछले पाँच साल में कांग्रेस पार्टी के विधायक थे। रही बात सरकार हमारे यहाँ पे है तो सवाल उठता है कि आप देखते क्या हैं और किस चश्मे से आप देखते हैं। जहाँ आपने कहा रोड की स्थिति देखिए, फोर लेन खगड़िया से सिमरिया तक बन रहा है, आप देख रहे हैं कि उसका काम भी चल रहा है। वहीं आपने देखा जो हमारा आईओसीएल रिफाइन
जाम से सर त्रस्त हैं लोग, कोई व्यवस्था नहीं, एक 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 पुलिसकर्मी नज़र नहीं आते वहाँ पे। और जो कंपनी बनवा रही है ना सर, वो मई दिवस, मजदूर दिवस में भी लोगों से काम लिया है।
नहीं देखिए,
सांसद यहाँ के हैं, सिर्फ विधायक की बात आप नहीं कर सकते, सांसद भी यहीं के हैं और वो केंद्रीय मंत्री भी हैं।
मैं जवाब दे रहा था, उसी चीज़ का जवाब मैं दे रहा था कि जहाँ तक काम का सवाल है तो जैसा कि आपने कहा कि हमारे सांसद केंद्रीय, यहाँ पे केंद्रीय मंत्री भी हैं, वो सांसद ही नहीं केंद्रीय मंत्री भी हैं।
जी। जी।
मैंने कहा जो रिफाइनरी कई सालों से, मुझे याद है कांग्रेस पार्टी के बड़े कद्दावर नेता हुआ करती थी आदरणीय कृष्णा शाही जी, उन्होंने कहा था कि मैं इसको पेट्रोकेमिकल हब बनाऊंगा। आज तक संभव नहीं हो पाया था, वो संभव हुआ भी तो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के सरकार में हुआ। छः मैट्रिक मिलियन टन उसकी उत्पादन का क्षमता था, उसको 12 मैट्रिक मिलियन टन तक ले जाना था और तभी वो एक पेट्रोकेमिकल हब के रूप में वो विकसित हो सकता है। उसको 9 मैट्रिक मिलियन तक, मैट्रिक मिलियन टन तक ले आया गया है और उसको 12 भी करेंगे। वहीं आप सब लोग बेगूसराय के हैं, आप सब लोग जानते होंगे कि कई सालों से, दशक से हमारा फर्टिलाइज़र बंद पड़ा हुआ था। फर्टिलाइज़र को कोई देखने वाला नहीं था कांग्रेस के सरकार में, चाहे जनता पार्टी के सरकार में। कई नेता, कई मंत्री आए, उन्होंने कहा कि इसको चालू करेंगे, वो चालू नहीं हुआ। वो चालू भी हुआ तो आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार है उसमें चालू हुआ। थर्मल पावर हमारा बंद था, उसको शुरू करने का काम भी हमारा एनटीपीसी को दे के केंद्रीय नेतृत्व ने किया है। गंगा नदी पे जो पुल जर्जर हो गया, बंद हो गया, आप सब लोग जानते थे कि उस पर क्रैक्स आ गए थे, ट्रक बंद हो गए, उस पर भी सिक्स लेन पुल का काम करने का काम हमारे आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया। तो केंद्र ने तो इतना काम किया है, इतना काम यहाँ पे किया है कि जो मुझे लगता है कई सारे बड़े कांग्रेस के समय में कई प्रदेशों की सरकार ने कई सालों में नहीं किया है।
क्या लगता है अगर इतना काम कर दिया तो सातों विधानसभा आपका?
देखिए, काम के ऊपर अगर वोट होगी तो मैं निश्चित आज ताल ठोक के कह रहा हूँ, डंके की चोट पे कह रहा हूँ, अगर काम के नाम पर वोट होगा तो निश्चित रूप से सातों विधानसभा एनडीए को जाना चाहिए और यहाँ की जनता देगी। लेकिन वही है कि जो हमारे विरोधी हैं, हमारे बेगूसराय की जनता को भी, पूरे बिहार की जनता को भी जात पात पर बांटते रहते हैं।
ये जात की राजनीति कौन नहीं करते? आपके तो घटक दल में ऐसे भी लोग हैं जो खुद ही जात पात की राजनीति करके आप ही आप उनको साथ रखे हैं।
जो मैं भारतीय जनता पार्टी का हूँ, भारतीय जनता पार्टी जात पात की राजनीति नहीं करती है, वो सबका साथ सबका विकास की राजनीति करती है। बाकी जो दल करते हैं उसका जवाब उनके दल के लोग उनके प्रवक्ता देंगे।
ये ये सर एक और आपके लिए बहुत बेहतरीन, चूँकि यहाँ के लोग को वो ऐसा सवाल है कि जो हमेशा कुरेदते रहता है, लगता है कि वो जानना चाहते हैं कुछ। रिफाइनरी के लिए यहाँ के किसानों ने ज़मीन डोनेट किया, फर्टिलाइज़र के लिए किया, गरहड़ा यार्ड के लिए किया। अब एनटीपीसी के लिए जो कसहा दियारा में जो आज घटना हुई, किसानों पे लाठियां बरसाई गई, सारे लोग वहां पहुंचते हैं, लेकिन सत्ताधारी दल के लोग क्यों नहीं पहुंच पाते?
नहीं, ऐसा नहीं है, सत्ताधारी दल के लोग नहीं पहुंचते हैं। हम लोगों ने चिट्ठी लिखा है, बात किया है। देखिए, दो तरह से राजनीति होती है, जहाँ तक मुझे समझ है, मैं गलत हो सकता हूँ। आप विपक्ष में हैं तो आपको आवाज़ उठानी पड़ेगी, सड़क आप सरकार में हैं तो आपको काम करना पड़ेगा उसके लिए। कहीं कुछ अगर गुंजाइश है, कुछ गलत हुआ तो उसको सही करना चाहिए। हमारे यहाँ से कई लोगों ने मंत्री, हमारे जो आदरणीय मंत्री हैं उनसे संबंधित हैं, उनको चिट्ठी लिखा गया है, उनको कहा गया हमारे संदर्भ। जहाँ तक ज़मीन का बात आपने क्या रिफाइनरी, मेरा ज़मीन गया हुआ है, मैं यहाँ रहता हूँ, वो सामने रिफाइनरी का गेट है, कई जगह गया है। लेकिन जब रिफाइनरी लगा तो उससे कमाई का साधन भी उपलब्ध हुआ और उससे ही कमा के हम लोग आज अपना रोजी रोटी अपन मैंने चला रहे हैं।
नहीं, कसहा दियारा पे आप कुछ बता नहीं पा रहे।
नहीं, मैंने कहा आपको कि हम लोगों ने भी चिट्ठी लिखा है, हम लोगों ने भी बात किया है, जल्दी ही उसका निष्कर्ष निकलेगा। क्योंकि हम सरकार में हैं तो हम रोड पे जाके अपने सरकार क्या हल्ला करना है, हमारा काम है, हमको काम करना है। और कोई भी प्रॉब्लम हुआ है तो उसका उसका संपादन करना, उसका निष्कर्ष निकालना है।
किसानों की आय दोगुनी करने की भी बात नरेंद्र मोदी ने की थी।
आय दुगनी हुई है, आय दुगनी हुई, आप पता करें। अभी लॉकडाउन में सारी इंडस्ट्री बंद हो गए, अगर कुछ चला तो किसानों का ही हुआ, उन्हीं के द्वारा जो भी उत्पाद माने उत्पादन किया गया वही सारे बिक रहे थे। कई इस तरह के यहाँ पे स्कीम लाए गए हैं आदरणीय नरेंद्र मोदी जो अभी और भी लाया जा रहा है, उनके आय दुगनी हो रही है।
जीडी कॉलेज को यूनिवर्सिटी बनाने की प्रक्रिया में कुछ हुआ है?
देखिए, जीडी कॉलेज का यूनिवर्सिटी का मुझे नहीं जानकारी है अभी, कहाँ तक क्या पहुँचा है, जानकारी मिलने पर मैं बताऊँगा आप।
क्या लगता है बेगूसराय विधानसभा इस बार भाजपा के झोली में?
जिस हिसाब से मैंने आपको कहा जिस तरह से काम किया गया है, और सिर्फ एनडीए सरकार जो अपने बिहार में उसके द्वारा ही नहीं, केंद्र में जो है जिस तरह से काम विकास का किया गया और केंद्र सरकार के द्वारा विकास और सुरक्षा, आंतरिक बाहरी सुरक्षा का काम किया गया है, मुझे निश्चित रूप से लगता है कि बेगूसराय की जनता भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देगी।
एक सबसे ज्वलंत सवाल है, आपके संगठन से जुड़ा हुआ सवाल है। भारतीय जनता पार्टी ने जो स्ट्रक्चर बनाए हैं पूरे ज़िले में, कार्यकर्ताओं के बीच जो पदों का आवंटन हुआ है, उस आवंटन से स्वयं आप कितना संतुष्ट हैं और जिन, जिन्हें पदाधिकारी बनाया गया, जो ज़मीनी स्तर के जो कार्यकर्ता हैं, उनमें कितनी सेटिस्फेक्शन है?
नहीं नहीं, हम पूरा संतुष्ट हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक डेमो
आप एक संगठन के सारे लोग एक एक डिसीजन ले पाएँगे क्या?
बिल्कुल बिल्कुल हमेशा से लेते हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी इकलौता पार्टी है जिसको मैं कह सकता हूँ कि डेमोक्रेटिक पार्टी है। यहाँ हर तीन साल में राष्ट्रीय अध्यक्ष बदलते हैं, प्रदेश अध्यक्ष बदलते हैं, जिला अध्यक्ष बदलते हैं। ये कोई परिवार के द्वारा चलाया गया हुआ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं है जहाँ एक ही परिवार के राष्ट्रीय अध्यक्ष होंगे, एक ही परिवार के प्रदेश अध्यक्ष होंगे। हमारे यहाँ बदलाव आता है तो कई बार होता है कि नए लोगों को मौका दिया जाता है, नए लोग आते हैं और आपस में एक परिवार है तो थोड़ा बहुत जहाँ एक साथ बहुत सारा बर्तन रखा हुआ आता है, थोड़ा बहुत आवाज़ आता है। लेकिन आपने कभी नहीं देखा होगा कि जब हमारे यहाँ चुनाव होता है या संगठन का कोई कार्यक्रम होता है, कोई रैली होती है, कहीं भी वहाँ पे दो आवाज़ निकलती, हम सब एक हो जाते हैं। आपस में हमारा मतभेद होता है, उसको हम आपस में बैठ के सुलझा लेते हैं, लेकिन संगठन के नाम पर कोई मतभेद नहीं है, हम सब एक हैं।
बेगूसराय में जो संगठन की जो संरचना तय की गई है, उस संरचना को लेकर के अक्सर उहापोह की स्थिति नजर आती है, क्योंकि हम इसका एक ज्वलंत उदाहरण दे रहे हैं। बेगूसराय की राजनीति में एक और नई चीज़ सामने उभर करके आई है कि जो सत्ता पक्ष के लोग हैं, जिनकी सरकार है, जिनके, जिनकी हर बात है बेगूसराय में, आज वही विपक्ष का भी रोल अदा कर रहे हैं। जैसे कि भगवानपुर में भगवानपुर प्रखंड प्रमुख के द्वारा जन वितरण प्रणाली का भ्रष्टाचार में संलिप्त होने का मामला उजागर करना, जदयू के नेता विधायक नरेंद्र सिंह ने भी जन वितरण प्रणाली पे खुल्लम खुल्ला बोला, सरकार के अगेंस्ट भी कहा, सब कुछ कहा, जांच होती है, हर बात होती है, एक्शन नहीं होता।
नहीं, एक्शन भी होता है। आपने खुद कहा कि हमारे पार्टी के नेता आवाज़ भी उठाते हैं जहाँ ज़रूरत होती है व्यवस्था के।
विपक्ष की भूमिका भी वही अदा कर रहे हैं, क्योंकि विपक्ष तो दिख नहीं रहा।
नहीं, ये आप
मैं खुलेआम कह रहा हूं आज कि विपक्ष जीरो हो चुका है बेगूसराय में, कहीं दिखाई नहीं पड़ता, एक मुद्दा उठाने में भी सक्षम नहीं दिखाई देता।
नहीं, ये विपक्ष का नाम आप दे रहे हैं हमें।
जो भी जनप्रतिनिधि होते हैं उनका सबसे पहला काम होता है कि जनता का आवाज़ उठाना, चाहे वो सरकार में रहें चाहे विपक्ष में रहें, उनका काम है। और कहीं पे इस तरह का काम हो रहा है जिसका आपने चर्चा किया, तो अगर हमारे जनप्रतिनिधि, हालांकि वो हमारे भारतीय जनता पार्टी के नहीं हैं, जदयू के हैं, अगर उन्होंने उठाया तो मुझे लगता है कि उन्होंने ठीक किया, आवाज़ उठाना चाहिए। कहीं भी भ्रष्टाचार हो रहा है तो आवाज़ जनप्रतिनिधि का काम है, पार्टी में है इसलिए, सरकार में इसलिए वो आवाज़ ना उठाए, इसको मैं व्यक्तिगत रूप से गलत मानता हूँ।
सर, जल जीवन हरियाली मुख्यमंत्री जी का महत्वाकांक्षी योजना में से एक है। जल जीवन हरियाली को लेकर के जगह जगह वो विभिन्न तरीके का योजना से काम करवा रहे हैं, बहुत सारी काम हो रहे हैं, लेकिन बेगूसराय में दो दो नदी, बैंती और बलान, दोनों मृत प्राय होने की स्थिति में है। हजारों लोगों की जीविका वहाँ से चलती थी। क्या उसके, उसको जल जीवन हरियाली के अंतर्गत लाया नहीं जा सकता था?
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से काम किया जाता है और संभव, हर संभव प्रयास ये होता है जितना ज़्यादा से ज़्यादा काम किया जाए। फिर भी मैं व्यक्तिगत रूप से कहता हूँ कुछ ना कुछ गुंजाइश रह जाता है, कहीं कुछ गुंजाइश रह गया है, उसको निश्चित रूप से सरकार के नज़र में लाया जाता है जनप्रतिनिधियों के द्वारा, सभी कार्यकर्ताओं के द्वारा, और उस पर फिर काम होता है। अगर कुछ छूट गया होगा तो निश्चित रूप से उस पर आगे काम होगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे कुंदन सिंह, बेगूसराय विधानसभा से अपनी उपस्थिति दर्ज कराने में सक्षम उम्मीदवार, साथ ही विभिन्न मुद्दों पे बेबाक से अपनी राय रखते हुए बैंती और बलान का मुद्दा को गंभीरता से लिया गया है। निश्चित तौर पे बैंती और बलान जो कि एक बहुत प्राकृतिक चीज़ है जो जो कि मृतप्राय होने की स्थिति में है, हम भी चाहेंगे कि बिहार सरकार का ध्यान इस नदी के जीवंत करने के तरफ जाए। मैं पंकज भट्ट, बेगूसराय से बीटी न्यूज़ के लिए।